नमस्कार, मैं Pandit Jitender शर्मा अपने YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आपको पौष मास की संक्रांति से संबंधित जानकारी देने जा रहा हूं। तो इस बार पौष संक्रांति जो है 15 दिसंबर को मंगलवार के दिन पड़ रही है। रात्रि नौ बजकर तीस मिनट पर सूर्य मूला नक्षत्र के प्रथम चरण में अर्थात धनु राशि में प्रवेश करेंगे। तो 15 दिसंबर मंगलवार के दिन ही पौष संक्रांति मनाई जाएगी। और जहां तक पंचक की बात है, 19 दिसंबर शनिवार को प्रातः सात बजकर इकतीस मिनट से पंचक आरंभ होंगे और 24 दिसंबर वीरवार प्रातः चार बजकर तैंतीस मिनट पर पंचक का जो समय है वो समाप्त हो जाएगा। धनिष्ठा नक्षत्र के तीसरे चरण से पंचक प्रारंभ होते हैं और मीन राशि पर्यंत यह पंचक रहते हैं। तो पंचक में क्या कार्य करने चाहिए, क्या नहीं करने चाहिए, इस बारे में आपको जानकारी दे देते हैं कि पंचक में दक्षिण दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए और मकान का कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। दुकान अगर आपने कहीं नई शॉप बना रहे हैं तो उसकी छत नहीं डालनी चाहिए। चारपाई, पलंग आदि बुनना भी इसमें वर्जित रहता है। और किसी की अगर मृत्यु हो जाती है तो उस शव का दाह पंचक में नहीं करना चाहिए। अगर करना ही हो तो एक विशेष विधि के द्वारा दाह संस्कार किया जाता है। और तांबा, पीतल आदि के बर्तन नहीं खरीदने चाहिए। आजकल पिल्लर के ऊपर मकान बनाते हैं तो जो पिल्लर हैं उनका निर्माण पंचक में नहीं करना चाहिए। परंतु ये बात ध्यान रखने की है कि पंचक सिर्फ ये जो मैंने आपको कुछ बातें बताई इन्हीं के लिए वर्जित माने जाते हैं। विवाह आदि और भी कुछ शुभ कार्य हैं जैसे विवाह, मुंडन, घर का आरंभ, घर में प्रवेश करना, वधू का प्रवेश करना, यज्ञोपवीत संस्कार, ये जो कुछ कार्य हैं ये पंचक में शुभ माने गए हैं, अर्थात पंचक में इनको किया जा सकता है। तो अगर आपने मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें। फिर आपसे भेंट होगी। नमस्कार।